1678 ईस्वी में जैसे ही मारवाड़ के राजा जसवंत सिंह की मृत्यु होती है, औरंगजेब को ये लगता है कि जसवंत सिंह के कोई भी पुत्र नहीं है, तो अब मैं मारवाड़ को अपने अंडर कर लूंगा और उसको खालसा भूमि के रूप में डिक्लेयर कर दूंगा। तो खालसा भूमि क्या होती है? वह भूमि जो सीधा केंद्र के अधीन हो जाती थी उसको खालसा भूमि के नाम से जाना जाता था। लेकिन बाद में औरंगजेब को पता चलता है कि जसवंत सिंह के तो दो बेटे हैं, एक का नाम अजीत सिंह और एक का नाम दलथम्मन। हमें पता है कि जसवंत सिंह की जो मृत्यु है वो काबुल में हुई थी। अब काबुल में जो उनका परिवार था उनको लेकर के वापस जसवंत सिंह का जो सेनापति होता है veer durgadas rathore, वो वापस मारवाड़ की तरफ लौट रहा होता है, क्योंकि जसवंत सिंह की मृत्यु हो गई तो परिवार को मारवाड़ तो ले जाना है। लेकिन औरंगजेब जो है वो एक अपना संदेश भिजवाता है कि आप पहले जसवंत सिंह के परिवार को लेकर के दिल्ली आइए, उसके बाद में आप मारवाड़ जाना। अब जैसे ही जसवंत सिंह का परिवार दिल्ली पहुंचता है तो उनको रूप सिंह राठौड़ की हवेली में रखा जाता है और वहां पर उनको नजरबंद कर दिया जाता है। veer durgadas rathore जो जसवंत सिंह का सेनापति था और इसके साथ में मुकुंददास खींची, दोनों के मन में एक संशय होता है कि जो औरंगजेब है वो जसवंत सिंह के बेटे अजीत सिंह को एक मुस्लिम के रूप में बड़ा करना चाहता है। तो इसी संशय को ध्यान में रख करके दुर्गादास राठौड़ और मुकुंददास खींची ने गोराधाई के साथ में मिल करके अजीत सिंह को वहां से बाहर निकाला है इस हवेली से, और फिर सिरोही में कालिंद्री एक जगह पड़ती है, वहां पर जयदेव पुरोहित के घर पर अजीत सिंह को रखा। अब ये जो गोराधाई है उसने वही काम किया है जो मेवाड़ में पन्नाधाय ने किया था। मेवाड़ का राजा उदय सिंह के जीवन को जब खतरा था तो पन्नाधाय ने अपने बेटे चंदन का जीवन न्योछावर कर करके उदय सिंह के जीवन को बचाया था। इसीलिए गोराधाई ने भी यही काम किया है कि मारवाड़ के राजा का जब जीवन संकट में है अजीत सिंह का, तो उन्होंने उसके जीवन को बचाने में हेल्प की है। इसीलिए गोराधाई को मारवाड़ की पन्नाधाय कहा जाता है। गोराधाई को मारवाड़ का जो राष्ट्रगीत है धूसो, उसमें भी उनका नाम लिया जाता है और गोराधाई की जो छतरी है वो जोधपुर में बनी हुई है। तो ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, आपको ध्यान में रखना है। औरंगजेब जो है वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता है कि अजीत सिंह जो है, भले ही आप अजीत सिंह को यहाँ से लेकर के चले गए, लेकिन अजीत सिंह को वो राजा बनने नहीं देता है। अब अपनी तरफ से, मारवाड़ की तरफ से जो veer durgadas rathore है वो भी पूरी कोशिश करता है कि हम अजीत सिंह को राजा बना करके ही रहेंगे। इस काम में मेवाड़ का जो राजा राज सिंह होता है वो veer durgadas rathore का साथ देता है और एक गठबंधन बन जाता है जिसको sisodiya rathore gathbandhan बोलते हैं। यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आ जाएगा और पूछ लेंगे कि sisodiya rathore gathbandhan जो है वो किस कारण से बना था, तो मारवाड़ के राजा अजीत सिंह को मारवाड़ का एक तरीके से शासक बनाने के लिए ये गठबंधन बना था। अब यहाँ पर जो राजपूताना वाला एरिया है वहां पर औरंगजेब अपने बेटे को अपॉइंट करता है जिसका नाम अकबर होता है। इस अकबर को जो मेवाड़ का राज सिंह और veer durgadas rathore मारवाड़ का, ये अपनी तरफ मिला लेते हैं और अकबर से विद्रोह करवा देते हैं।
अब औरंगजेब को जब ये बात पता चलती है तो औरंगजेब जो है वो मेवाड़ और मारवाड़ दोनों के खिलाफ में एक युद्ध करता है। देबारी का युद्ध 1680 ईस्वी में होता है और इस युद्ध में औरंगजेब की जीत हो जाती है। तो इस युद्ध के बारे में आपको पता होना चाहिए कि देबारी का जो युद्ध है वो किस किस के बीच में लड़ा गया था और किस कारण से लड़ा गया था। हालांकि जो मेवाड़ का जो राज सिंह है उसकी 1680 में डेथ हो जाती है। उसके बाद में राज सिंह का जो बेटा जयसिंह जो है वो इसमें पार्टिसिपेट करता है, इस गठबंधन को आगे बढ़ाने की कोशिश करता है। और इसी को फॉलो करते हुए 1 जनवरी 1681 ईस्वी में नाडोल पाली में जो औरंगजेब का बेटा अकबर है उसको बादशाह घोषित कर दिया जाता है। लेकिन औरंगजेब जो था वो भी अपनी तरफ से काफ़ी ज़्यादा राजनीतिज्ञ था। उसने अपनी कूटनीति का यूज़ किया और इन तीनों के बीच में, मारवाड़ के बीच में, मेवाड़ के बीच में और अपने बेटे अकबर के बीच में जो गठबंधन था उसको तोड़ने की पूरी कोशिश की और वो गठबंधन टूट भी जाता है। उसके बाद में जो अकबर है वो दक्षिण भारत में चला जाता है और फिर दक्षिण भारत से जाकर के ईरान वाले क्षेत्र में चला जाता है और वहीं पर अकबर की, औरंगजेब के बेटे की मृत्यु हो जाती है। लेकिन अकबर के जो बच्चे होते हैं, बेटे का नाम होता है बुलंद अख्तर और बेटी का नाम होता है सफ़ीयतुनिशा। इसको वो veer durgadas rathore के पास में ही जोधपुर में छोड़ जाता है। जब बाद में औरंगजेब को पता चलता है कि मेरे बेटे के जो बच्चे हैं वो veer durgadas rathore के पास में कहाँ पर हैं, जोधपुर में हैं, तो उनको मांगता है। और फिर ईश्वरदास नागर जो है वो वीर दुर्गादास राठौड़ को बोलता है कि आपको अकबर के जो बच्चे हैं वो औरंगजेब को सौंप देने चाहिए। ये जो ईश्वरदास नागर है इन्होंने एक इंपॉर्टेंट बुक लिखी थी और इस बुक का नाम है फुतुहत ए आलमगिरी, ये आपको ध्यान में रखना है। ओके, अब देखो जो औरंगजेब है वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता है। हमने पहले भी देखा और अब दोबारा देखते हैं कि नागौर का एक राजा होता है इंदर सिंह राठौड़, उसको बोलता है कि आप मुझे 36 लाख रुपए दो और मैं आपको जोधपुर का राजा बना दूंगा। लेकिन जो जोधपुर की जनता है वो इंदर सिंह राठौड़ को स्वीकार नहीं करती है। ये इंदर सिंह राठौड़ जो है वो अमर सिंह राठौड़ का पोता होता है। अमर सिंह राठौड़ कौन? गज सिंह का जो बड़ा बेटा था अमर सिंह राठौड़, जिसको गज सिंह जो है वो मारवाड़ का राजा ना बना करके उसको नागौर की जागीर दे देता है। तो औरंगजेब का ये मानना था कि अगर हक की बात करें तो इंद्र सिंह राठौड़ के जो दादाजी थे अमर सिंह राठौड़, उन्हीं को ही मारवाड़ मिलना चाहिए था। और उसके अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो लास्ट में इंद्र सिंह राठौड़ ही मारवाड़ का राजा बनता। तो औरंगजेब अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता है कि हम नहीं बनने देंगे, मैं नहीं बनने दूंगा अजीत सिंह को कहाँ का राजा, मारवाड़ का राजा। लेकिन 1707 में इसी संघर्ष के साथ में ही 1707 में औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है और उसके बाद में 1708 ईस्वी में एक debari samjhota होता है। debari samjhota जो है वो मारवाड़ के बीच में, मेवाड़ के बीच में और आमेर के राजाओं के बीच में होता है।
इसमें जो मेवाड़ का जो राजा है वो मारवाड़ और आमेर दोनों की सहायता करता है और साथ में एक शर्त रखता है कि मेवाड़ का जो राजा है उसकी जो बेटी है उसकी शादी होगी आमेर के राजा सवाई जयसिंह के साथ में, और सवाई जयसिंह और उनकी बेटी से जो पुत्र होगा वो ही आने वाले टाइम में आमेर का राजा बनेगा। अब इस debari samjhota के तहत में मारवाड़ का राजा जो है वो अजीत सिंह बनता है। तो लगभग 1678 में जसवंत सिंह की मृत्यु हो गई थी और अजीत सिंह को राजा बनाया गया 1708 में, मतलब लगभग 30 साल संघर्ष चला। इसलिए इस 30 साल को 30 वर्षीय राठौड़ों का संघर्ष बोलते हैं, जिसमें veer durgadas rathore ने काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। तो अगर आपके आरएएस मेंस में क्वेश्चन आता है veer durgadas rathore के मारवाड़ के जो शासन है उसमें उनकी क्या उपलब्धियां रही, क्या उन्होंने सहयोग किया, तो ये सारी बातें आप लिख सकते हो। क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि 30 वर्षीय राठौड़ों का संघर्ष क्या था 1678 से 1708 ईस्वी के बीच में, तो इसके बारे में भी आप इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बता सकते हो। अजीत सिंह राजा बन जाता है। अजीत सिंह की एक बेटी होती है इंद्र कंवर, उसकी वो शादी मुगल बादशाह मुगल बादशाह फर्रुखसियर के साथ में कर देते हैं। और ये जो इंद्र कंवर है वो लास्ट हिंदू प्रिंसेज होती है जिसकी शादी होती है किसी मुगल बादशाह के साथ में। अजीत सिंह कुछ पुस्तकें लिखते हैं, ये नाम भी आपको ध्यान में रखने हैं, जिनका नाम है दुर्गा भाषा, दुर्गा पाठ भाषा, सॉरी दुर्गा पाठ भाषा, दूसरा नाम है अजीत सागर और थर्ड है निर्वाण रा दोहा। अजीत सिंह की जो मृत्यु है वो उन्हीं का पुत्र बख्त सिंह कर देता है, मतलब हत्या कर देता है अजीत सिंह। अजीत सिंह के जो बेटे होते हैं अभय सिंह और बख्त सिंह, ये दोनों मिल करके अजीत सिंह की मृत्यु कर देते हैं। ऐसा बोला जाता है कि जब अजीत सिंह का दाह संस्कार किया जा रहा था तो उनके साथ में बहुत सारे जो पशु पक्षी है वो भी उनके साथ में जले थे। तो ये आपको क्वेश्चन ध्यान में रखना है। क्वेश्चन आ जाता है एग्जाम में कि ऐसा कौन सा राजा हुआ जब उसका अंतिम संस्कार किया जा रहा था तो उसके साथ में बहुत सारे पशु पक्षी भी जले थे। तो ये है अजीत सिंह। तो ये अजीत सिंह के बारे में हमने बेसिक फैक्ट्स देखा, ठीक है। अजीत सिंह के बारे में जो बेसिक फैक्ट्स हैं उसको लेकर के एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ से उठते हैं। अगर आप यहाँ तक आए हो और आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप Telegram channel volcano RAS academy के साथ में जुड़ सकते हैं, वहाँ पर बहुत सारी इंपॉर्टेंट पीडीएफ एंड इन्फॉर्मेशन जो है वो आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। Okay, thank you.